जे हिंद, जे भारत इजम पंटर में उसे इंपोटेंट है उसमें से एक है वाल्यवेशन चैप्तर बराबर चैप्तर है head 2nd module के अंदर चैप्तर मौैं-बर 4 वाल्यवेशन एक आप कि इसमें इंपोटेंट है वेहाउजीघ जो इसबार इंपोटेंट हो सकता है जनरल ही नहीं, बढ़ इस पर क्योंकि इसमें अमेंडमेंट काफी हुए हैं, एक है चेप्टर नमर एट जूटी ट्रॉबैग, चेप्टर नमर नाइन बैगेज, और फोरेंग ट्रेड पॉलिसी चेप्टर 11, और कुछ प्रोविजन चेप्टर त्रीक हैं, उनके कुछ प्रो हो सकते हैं, और CS में फोरेंट ट्रेड पॉलिसी नहीं है, तो हम शुरू करते हैं यहांपन, फोर्स चेप्टर बैसिक कॉंसेट से, आपके पास में जो भी बुक से, मट्रियल जो भी दिया है, चेप्टर नमर वन, बैसिक कॉंसेप्ट आफ कॉस्टम्स, बराबर, अब इस बैसिक कॉंसेट के अंदर क्या है, जो हमने वीडियो में देखा, मैक्जिमुम चीजे कवर होगी, जैसे पेज नमर टू है, बैक्ग्राउंड अप कस्टम्स लो, वो अलरडी हम पढ़ चुके हैं, स्टाटिंग अंदर, जब हमने एकसाइज शुरू किया था, उसी में, कस कस्टम्स ड्यूटी, सॉर्स ऑफ कस्टम्स लो, सॉर्स ऑफ कस्टम्स लो में ये बोलते हैं, दिक कस्टम्स एक नाइटीन सिक्टीटू, कस्टम्स एक्ट नाइटीन सिक्टीटू, उससरे कस्टम्स के प्रोविजन बने में हैं, और एक कस्टम्स टैरिफ एक्ट नाइटी जो भी rate applicable होगी, कितने तरी की duties लगेगी, कौन से sections में लगेगी, उन सब का explanation tariff act में है हमारे यहां पर, बाराब उसके अलवा rules, regulation and notification जो time time पर issue होते हैं, government issue करती है, वो सब काम के, तो यह सब सिर्फ जस्त एक reading के लिए आपके लिए sufficient है, exam point of उसे इतना important नहीं है, बड़ आजाओ, page number 3 पर, chapter 1 का, taxable event under custom set 1962, जिसको two parts में divide किया गया है, import and export, इधर लगो, now, page number 3 जो है, उस पर देखो taxable event under custom set 1962, import and export, import की definition, export की definition, फिर निचे इंडिया की definitions, यह जो chapter आपका है, यह पूरा chapter सिर्फ definitions के लिए ही है, यह three page का chapter है, तो यह definitions अभी हम यहाँ पर discuss करेंगे, okay, यह इसलिए आपको book का page दिखाए जा रहा है, किसी इक पास पूरानी book हो, तो page number 1-2 page उपर नीचे हो सकता है, तो आपको idea लगी कि मैं किस topic की बात कर रहा हूँ, now, शुरू करता है, सब से पहले taxable event में पहला है, import, अ समझने, आपने वीडियो देखा, जब कोई भी goods, कोई भी ship 12 nautical miles में enter होता है, तब import शुरू होता है, बराबर, इधर देखना, यह पीछे ship है, यह ship जब 12 nautical miles में enter होगा, किसमे 12 nautical miles, 12 NM, 12 nautical miles में enter होगा, और वो 12 nautical miles कौन से 1st 12 nautical miles, 1st 12 nautical miles बोले तो इंडियन territorial water उसमें जब enter होगा, ITW में, इंडियन territorial water में, तब import शुरू होता है, उसके बाद, वो port पो उतरा, तब भी उसको import माना जाएगा, कस्टोडियन की custody में तब भी import माना जाएगा, मालूम है आपने वीडियो में देखा, विश्वास राब, विश्वास देसाई, तो जो विश विश्वास भाई थे, उनकी custody में माल रखावा था, तो उसको imported goods ही बोला जाएगा, वो import है, लेकिन जब उन पर Mr. भावेश वागिला ने duty pay करके remove कर दिया, या Amit Rajpourit के जो partner आये थे, उन्होंने duty pay करके goods को remove कर दिया, तो जिस दिन आप duty pay कर देते हो, उस दिन से वो imported goods न वो domestic goods कहलाता है, तो इसका मतलब import तब तब continue रहता है, जब तक उस पर duty pay नहीं कर दे जाए, duty pay करने के बाद import conclude हो जाता है, और वो क्या कहलाएगा, domestic goods, सेम वैसे ही export क्या होता है, माल लो मैंने को कोई goods export करना है, माल लेते हैं कि ये goods मुझे export करना है, ये जो goods मुझे export करना मैं इसको मैं ले जा करके custom authority को देता हूँ, ये custom authority है, customs department, customs authority को देता हूँ, customs authority जो है, जिसे ही उनके hand over करूंगा माल को, वहाँ से export शुरू हो जाएगा, और जब वो vessels 12 nautical miles cross कर लेगा, 12 nautical miles cross कर लेगा, तब export conclude हो जाएगा, बट यहाँ पर एक question ही आता है, क्या import के लिए 12 nautical miles में enter होगा, तो ही import होगा, कि और भी कोई condition है, import के लिए condition होती है, कि goods आपने outside इंडिया से purchase किया हो, या मंगवाया हो, बराबर है, और export के लिए condition होती है, कि goods इंडिया से निकला हो, और outside इंडिया, मतलब कोई country, अदर दिन इंडिया, उसको deliver किया गया, या वहाँ प पोर्ट से goods निकलता है, और वो चैनने ही जाता है, वो goods अगर 12 nautical miles cross होता है, और फिर बाद में 12 nautical miles में enter होता है, भाई, शिप किससे जाएगा, शिप के थू जा रहा है, तो 12 nautical miles cross किया, फिर उसने 12 nautical miles cross करने के बाद घूम करके कन्या कुमारी होता हुआ, वो शिप जो है, वापस चैनने ही जाता है, और चैनने ही पोर्ट पर जब वो पहुँचेगा, तो वो वापस 12 nautical miles में enter होगा, इंडिन टेरिटोरिल वाटर, पहले cross किया, फिर इंडिन टेरिटोरिल वाटर में, शिप एंटर वा, इसको export और इंपोर्ट नहीं बोलेंगे, क्योंकि गुड्स का जो डेस्टिनेशन है, वो इंडिया ही है, इंडिया के बाहर नहीं, तो export के लिए गुड्स का डेस्टिनेशन भी outside इंडिया होना बहुँच जरूरी है, तो देखो यहां पर बुक में क्या लिखावा है, इंपोर्ट के डेसिनेशन आता है, bringing the goods to इंडिया from any place outside India, import begins when goods enter into Indian territorial water, it continues as long as goods under custody of customs, it is concluded only on removal of goods for home consumption on payment of duty, export begins when goods are presented for export manager, it continues as long as goods are within territorial water, export is completed only when goods have crossed Indian territory, इसका मतलब, समझना है, यहां से एक ship रवाना होता या एक steamer रवाना होता बांगलादेश के लिए, but 12 nautical miles cross ही निवा, उससे पहले वो डूब गया, डूब गया, वापर से एक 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 ग्जम्बल सुनो, यह goods से, यह customer authority को मैंने दिया, बांगलादेश बेजना है, steamer से जा दूब गया, दूब गया, तो इसका मतलब goods to 12 nautical miles cross करी नहीं पाया, इसको मैं export नहीं बोलेंगे, क्योंकि export conclude, हुआ ही नहीं आपर, export अभी तक नहीं हुआ, तो government काईबार क्या होता है, जब हम goods को export करता है, तो rebate देती है, कुछ subsidy देती है, यहां पर मुझे कोई subsidy या rebate कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि मेरा माल export के definition में नहीं आ रहा है, उसके 12 nautical miles मतलब, first 12 nautical miles मतलब Indian territorial water cross नहीं किया, next definition आती इंडिया क्या है, यह भी अमने वीडियो में देखा, इंडिया extend up to 200 nautical miles in sea, अब जो 200 nautical miles इस सी दिख रहा है, समूदर मेरे पीछे, 200 nautical miles तर next 12 nautical miles, और first 12 nautical miles, दोनों को मिला करके बनता है, customs water, क्या बनता है, customs water, उसके बाद का जो है, कौन सा, next 176 nautical miles, वो क्या कहला था आपके, exclusive Indian economic zone, कोई भी ship जो है, वो Indian territorial water mentor होता तो import शूरू होता है, but next 12 nautical miles जो है, वहाँ पर, custom state के कोई provision applicable नहीं होते है, सिवाई सास के, S, A, S, S, बोले तो search, A, बोले तो arrest, और S, बोले तो seize, बराबर है, और उसके बाद 176 nautical miles में, तो custom state बिलकुल भी applicable नहीं होता है, बराबर, तो यही लिखा है आपके इसमें, page number 3 में, इंडिया में, Indian customs water, और Indian territorial water की definitions, आपको खुद को पढ़नी है, book में से, next रते है goods, page number 4 पर goods की definition अती की goods क्या होता है, अभी दर देखना, इन्होंने goods क्या क्या बोला है, पहला, कोई भी aircraft, दिखरा aircraft, vessels, vessels, बराबर, तो aircraft, vessels and vehicles, Ferrari, Ferrari गाड़ी गाड़ी दिख रही है, aircraft, vessels and vehicles, यह goods की definition में हैंगे, दूसरा इन्होंने क्या बोला यहां पर, baggage, अगर कोई आदनी foreign country में जाता है, या foreign से इंडिया में आता है, तो आपका जो baggage है, belonging, समान, वो लेकर के जाता है, वो भी goods कैलाएगा, बराबर है, तो यह देखो, यह person अपना समान लेकर के जा रहा है, यह baggage, बराबर, next, उसके बाद, stores, stores मतलब, खाने पीने के समान, fuel व समान, life jackets, life jackets दिखरी है, यह सब जो है, यह सब क्या कहलाते हैं, आपके stores कहलाते हैं, जो ship में होते हैं, दूसरा, negotiable instrument, क्या है, negotiable instrument, negotiable instrument को goods नहीं मान, वैसे, definition में बोला गया goods है, बट इस पर custom check के provision applicable नहीं हो सकते हैं, क्यों हो सर, क्योंकि इस पर applicable होता है, FEMA के provision, FEMA Act, Foreign Exchange Management Act, जो आपने allied law में पढ़ा होगा, हर्श कचालिया सर की classes के अंदर, okay, next आपके आते हैं, last any movable property, कोई भी movable property, अब अगर definition सिप इतनी सी बना दी जाए, तो इसमें कितने बड़े हंगा में हो सकते हैं, one by one लेते हैं, example के लिए, मान लो मैं customs officer हूँ, मैं customs officer हूँ, और एक ship passenger से, वो ship से उतरते हैं, वो boarding station की तरफ चले जाएंगे, passengers तो सारे के सारे, वो boarding station की तरफ चले गए, goods उतर करके custom area में रख दिया गया, custodian की custody में, but मैं ship के captain को पकड़ लिया, मैंने का, ship के captain को मैंने बोला, sir, इस ship का in charge कौन है, captain बोला sir, मैं in charge हूँ, मैंने का, boss, duty पे करो मैं, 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 मैं duty क्यूपे कर हूँगा, मैंने का, क्यों, आप duty क्यूपे नहीं करोगे, हमरा एक्ट में लिखा है, कोई भी vessels, aircraft, वेक करसी गूड़ सोते हैं, तो आपका ship भी तो गूड़ से, अर इसके 12 nautical miles के अंदर होगे, Indian territorial water में, तो import शूरू हो गया, duty तो पे करो उस बैचरे ने ड्यूटी पे कि लिए उसके बाद जब शिप ले जाने लगा मैंगा थांबा थांबा बहुत हो गया है एक्सपोर्ट ड्यूटी पे करो एक्सपोर्ट ड्यूटी मैंगा आपको शाहिद नहीं मालूम है कि हमारे कस्टम सेक्ट में ऐसा लिखा है कोई भी इंपोर्ट होता है उस पर ड्यूटी पे करते हैं उसके बाद वो डॉमेस्टी गूट्स बन जाता है फिर डॉमेस्टी गूट्स जब वापस 12 नौटे कमार्स करके जाएगा तो एक्सपोर्ट हो गया एक्सपोर्ट ड्यूटी कौन पे करेंगा पेकरनी चाहिए न आपको अब यहां पर टेंशन में कौन शिप का इंचार्ज बोले अगर चार कंटर से गुजरा तो जितना शिप की कीमत नहीं उतने की तो ड्यूटी लग जाएगी मेरे तब उन्होंने फोन क्या बोले फिनांस मिस्टर को क्या प्रोविशन मनाएं फिनांस मिस्टर न बोला बॉले और गुंद ईंशन में लिखा वही है बोलो डफिनेशन को प्रोपर माही है बोले आकी ऑपर की उपर की एडिंग पढ़ली थेखे नंदर के के मीटर मिटर में अंदर की को कोई भी ऐर्काट वेसल्ड वेकल्स जो पामनें इंडिया आते है वही गुट्स और इसका म उनको goods नहीं माना जाएगा ओके तो उन पर duty charge नहीं होगी दूसरा होता baggage अब baggage की केस में तो बड़ा issue होगी है मेरे क्या customs officer विराट कॉली जो है test match खेलने के लिए आउटसाइड इंडिया जा रहा था मैंने तो विराट कॉली को रोक लिया यो नो मैंने विराट कॉली को रोक लिया मैंने आणां Mr. Index आप इंडिया के बाहर जा रहे हैं पहले मुझे आपका back चेक करना मैंने back उठाया मैंने क्या बात है बात यह बात दिखरा आपको विराट कॉली का bat तो विराट कॉली का bat विराट कॉली के gloves विकेट कीपर वाले ग्लब्स नहीं कौन से? बैट्समेन के ग्लब्स वो विराट कोली के जो सूट वगरा वो मैंने गाला सर इनकी कीमत कितनी होगी और सर होगी 10 to 12 एक्स के करीब मैंने गालाओ वो एक्सपो ड्यूटी पे करो क्योंकि आप आउटसाइड इंडिया जा रहे हैं तो ये सब 12 नोटिकर मैंस क्रॉस होंगे मतलब इंडिन टरिटोरिल वाटर क्रॉस करेंगे तो सर पैगेज जो हता वो गुड्स के डेफिनिशन में आता है ये आपके बैगेज मतलब बिलॉंगिंग से आप ड्यूटी पे करने पड़ेगी वो टेंशन में आ गया बोले ठीक है एक वाट दे दी उसमें वापर जो विराट कॉली जी वापर जब आ रहे थे तो मिस्टर कॉली ने बोला कि सर अब जाओ मैंने का नहीं सर अब आए है तो इंपोर्ट ड्यूटी भी तो लगीगी उन पर बोले सर नेक्स्ट एम से इंडिया में किर्केट मैच हो तो ही हम कहलेंगे आउट सर इंडिया नहीं जाएंगे क्योंकि आने जाने में इंपोर्ट एक्सपो ड्यूटी पे करते करते हैं हालत खराब हो जाएगी है हमारी वापेश डिपार्टमेंट वालन मुला मिस्टर गॉड क्या खरज रहो तुम मैंने कर सर डेफिनिशन डेफिनिशन एक अदर देन बोनाफाइड बेगेज जो रेगुलर यूज की चीज़े होती है जैसे आपकी गड़ी हो गया आपका चश्मा हो गया मोबाइल हो गया जो आप रेगुलर यूज करो शूज कपड़े वगयरा उन पे इंपोर्ट एक्सपर ड्यूटी चार्ज नहीं होती है बारावर ना जाते वक्त नाते वक्त बड़ जो अदर देन बोनाफाइड बेगेज उन पे ड्यूटी चार्ज होगी बारावर पूरे पे ड्यूटी चार्ज नहीं होती है कुछ एक्सम्शन मिलता है वो हम किसमें पढ़ेंगे बैगेज चेप्टर में उसकी बात आता है स्टोर्स स्टोर्स होता है खाने पीने के सामान वगरा जो होते हैं फ्यूल वगरा शिप में होते हैं लाइफ जकेट्स होते हैं वो सब स्टोर्स है उनको भी गुड्स माना जाएगा सर वो भी ड्यूटी चार्ज होगी नहीं इसके सारे प्रविजन से डिटेल में पढ़ेंगे स्टोर्स चेप्टर में जो बैगेज के साथ में होगा खले अभी इतना याद रपो कि वो गुड्स कहलाते हैं और एनी अदर मुवेबल प्रॉपर्टी समझ में आया नाव फेंड्स नेक्स्ट पेज नमबर फाइफ उसमें आपके कुछ डेफिनिशन्स वगरा दीवी है यह डेफिनिशन्स आपको खुद को पढ़नी है बरावरे तो यह जो डेफिनिशन्स है यह हमने एक्चुली वीडियो का अंदर काफी कुछ कवर कर लिया है आपको सिंपल में बता देता हूँ कि डेफिनिशन्स यह वाली द्यूटी इंपोर्ट, इंपोर्टेद गोर्ट बिल ऑफ एंटरी, एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट इडियो अथा है यह हमने डिसकस किया वीडियो में देखा वही सब है खली लास्ट की जो डेफिनिशन है बिल ऑफ एक्सपोर्ट और शिपिंग बिल, वो क्या होता है जब कोई गुट्स एक्सपोर्ट करते हैं कोई गुट्स क्या करते हैं एक्सपोर्ट करते हैं तो जब गुट्स एक्सपोर्ट करेंगे हैं उस वक्त जो डॉक्यमेंट फाइल होता है जैसे इंपोर्ट करना पर बिल ओफ एंट्री फाइल होती है तो export करना पर bill of export file किया जाता है, जब कोई भी goods land route कर थूँ export कर रहो, किस कर थूँ land route कर थूँ, but shipping bill file किया जाता है जब कोई भी goods export करते हो by aircraft या vessels कर थूँ बढ़ा, तो by air या by vessels, अगर goods export हो रहा है तब shipping bill use होता है shipping bill file करना पढ़ता है और अगर लेंड रूट के तुरू एक्सपोर्ट हो रहा है जैसे ट्रक से जाएगा कब जिसे नेपाल भेजना हो माल भूटान भेजना हो बांगलादेश भेजना हो या पाकिस्तान भेजना हो तो वो जो एक्सपोर्ट होता है वो के वार लेंड रूट के तुरू भी होता है बराबर है बराबर है उसके नचे फिलाता है तविपस विड़ुड्स अब वो तव आमने पढ़े गुड्स होता है अब टाइबस विड़ुड्स है है notified goods किसको बोलते है specified goods किसको बोलते ہیں transit goods क्या होता है transshipmen good क्या होता है coastal goods क्या होता है ये definition two marks के लिए exam के देर आसकती है कर देहिए सबसे पहले prohibited goods prohibited goods क्या होते है इस ज्यान सो सुनना prohibited goods वो गुट्ज हो ते मिम्पोर्ट नहीं कर सकते हैं मतलब prohibited goods को ना तो export किया जा सकता नहीं import किया जा सकता ना तो goods outside इंडिया से इंडिया में आ सकते हैं और ना ही इंडिया सा outside इंडिया जा सकते हैं वो कहला तो यह prohibited goods और क्या आते हैं या कोई भी ऐसे goods जिनको बिना license के आप import export नहीं कर सकता है पॉसिबल नहीं मना क पुरानी फिल्मों में देखा वा ना रात को बारा बज़े स्टीमर से सोना उतरने वाला है मडाय लैंड पे बाराबर है तो उस वक्त कि आवो सब स्मंगलिंग का माल होता है क्योंकि बिना लाइसेंस के इनको लाना करना अलाओ नहीं है तो वह सब क्या होंगे प्रोःबिटेड गूट्स अब यह प्रोःबिशन के रीजन की वज़े से लगाया जा सकते है जैसे इंटरनेशनल अग्रीमेंट बनावाँ है या इंटरनेशनल ओर्गनाजीशन वर्ल्ल्ट ट्रेड ओर्गनाजीशन इन सब के साथ में अग्रिमेंट है कि ऐसे goods को export import नहीं किया जाएगा तो नहीं कर सकते हैं यहां पर जो है आपके जैसे किसी चीज को लेकर जैसा bird flu नाम सुना होगा अपने बिमारी IT तो हमने क्या है जो export import जो chicken का है वो export import बंद कर दिया था उस वक्त हमने बराबर है तो उस time के लिए particular time के लिए हो क्या था कि पूरा मना कर दिया ना export कर सकतो ना import कर सकतो chicken वो क्या हो गया आपके एक तरह से prohibited goods तो prohibited goods के reason की वज़े से हो सकता है तो इसमें जो prohibited goods के definition है आपके section 11 में नीचे उसमें को reason दिये गया हुनने such prohibition may be based on any of the followings protection of domestic industry domestic industry को बचाने के लिए दूसरा protection of patent copyright and trademark any international agreement preventing of smuggling इन सब को रोकने करने के लिए तो ये reason वगरा ये सिप आप एग्रीड कर लेना क्योंकि टू मार्क्स के question में खाली definition आएगी क्यों होतार किसले लगा जाता है यह ज़रूर नहीं बट आपके knowledge के लिए ज़ specified goods क्या है देखना specified goods section 11 says section 11 h to section 11 m के provision applicable होंगे वो क्या कहता है specified goods वो goods है जिनको import किया जा सकता है पर export not allowed इसा क्यों होता है माल लेटें एक छोटा से example लेते है अपने यहां पर छोटा से example लेते हैं वो छोटा से example यह दोस्तों कि that in India में किसी product जैसे product X माल लेते हैın Ondia में एक चोटा से sugar काले लेते चलो बराबर सिफ ए एक замपल है शुगर जो है उसकी कमी है इंडिया में इंडिया में शुगर जो है शुगर दिख रही है पीछे यह शुगर जो है इंडिया में बहुत ही कम बनती है बर कुछ लोग क्या करते हैं जो शुगर मैनुफेक्चर करते हैं वो इसको एक्सपोर्ट कर देते हैं क्योंको डॉलर में पैसा मिलेगा बराबर है और फिर इंडियन गवर्मेंट को जब शुगर की जरूत होती है इंडियन पब्लिक को शुगर की जरूत होती है तो गवर्मेंट को इंपोर्ट करना पड़ता है तो मेहंगे दमों में वही शुगर वापस हम इंपोर्ट भी करते हैं तो कुछ लोग से पैसा कमाने के लिए उनको मालूम है कि इंडिया में चीज की जलों तो फिर भी एक्सपोर्ट कर देंगे उनको सीधा करने के लिए गवर्मेंट ने ये प्रविजन बनाया कि गवर्मेंट क्या करेगी कि उस गूट्स को एक्सपोर्ट नहीं क्या आजा सकते हो हाँ कर सकती हो एक्सपोर्ट बट पैटी प्टइक फॉ niewaire्मेंट छोटी छोटी चोटी प्वाएट में खड़ सकते हो जादा नहीं जैसे मेरा कोई ब्रदर या मेरा फ़े भाई है फोरें में पढ़ता है मैं उससे मिलने गया तो चलो थोड़ा सा समान लेकर के चला गया वो चला गया, commercial quantity नहीं होने चाहिए क्या नहीं होने चाहिए, commercial quantity नहीं होने चाहिए suggestion ट्रेडिंग होती हो, उस level की quantity नहीं होने चाहिए next आता है आपके specified goods की बाद notified goods, क्या है? notified goods, अब ये notified goods क्या होता है? question ये, जिसको अब import नहीं कर सकते but export आला होगा है so ये कब होता है? ग्यान से सुनना, एक example लेता है ये customs officer है और मैं एक importer हो, जो माल को import करता हूँ माल लेते हैं, मैं product X import करता हूँ X product, कोई भी एक product का नाम ले लेते हैं मैं product X import करता हूँ और custom officer जो है उनको इंडियन government बोलती ही कि महेश्गूर जो product import करता है ना वो इंडियन industry को destroy कर देगा क्यों? क्योंकि बोले कि वो product वो product, चले कि एक छोड़ा सा example कर, live example ले लेते हैं कि ये जो marker है, मैं फोरण से import करता हूँ import करने के बाद जब इन marker को मैं इंडिया में बेचूँगा sale करूँगा तो मैं बेचता हूँ 5 रुपे में एक marker जबकि इंडियन industry जो marker बनाती है वो 12 रुपीज और 15 रुपीज में sale होता है तो मेरे marker सस्ते होंगे जो मैं import कर रहा हूँ तो उसे इंडियन industry तो destroy हो जाएगी लोग मेरे ही marker खरी देंगे इंडिया वाले marker खरी देंगे नहीं और इंडियन industry destroy हो गई तो destroy होने के बाद मैं नुकसान को इंडियन को इंडियन government को, इंडियन public को इंडियन economy growth वो रुख जाएगी तो उससे तरफ नुकसान है नुकसान है तब government क्या बोलती है एक काम करो, ये जो marker है इनको notified goods डिकलेर कर दिया जाए बोले उससे क्या होगा, बोले ये goods जो है export किये जा सकते हैं इंडिया में बना करके बड़ इंपोर्ट अलाओ नहीं है इंका, इंपोर्ट अलाओ नहीं है अब इदर देखना एक interesting चीज़ government ने notified goods डिकलेर किया मानने थे हैं 1st July 2017 को कब 1st July 2017 17 बोलना हो 16 नहीं 1st July 2017 को government ने notified goods डिकलेर किया marker को, बोले marker को import नहीं करेगा बड़ उस वक्त मेरे पास already marker थे या order देच चुका था मैं तो मेरे पास already marker है जैसे 3 marker है मेरे पास में यह already है मेरे पास में अब क्या क्या जाए इनका यह तो है अब कल को यह marker sale नहीं होते मेरे go down में पड़े है और August या September में custom officer की red पड़ती है मेरे go down में वो बोलती ही तीन marker कहा सा है यह तो smuggling की आपने मैं उनको बोलता हूँ नहीं सरी तो पहले कही है मेरे पास में है यह already पुरहने marker है जब यह notified goods देख ले नहीं हो तब से पड़े है वो बोले कि हम कैसे मान दे सिधा हुंगली उठाई जाएगी मुझ जैसे शरीफ आदनी की इमानदरी पर अब यहाँ पर क्या होगा तो यहाँ पर उन्होंने क्या होगा जिस दिन marker को notified goods डेक्लेर क्या जाएगा डेक्लेर करते हैं within seven days साथ दिन के अंदर अंदर मुझे inform करना पड़ेगा custom officer nearest police officer को कि मेरे पास तीन marker है अभी भी जब आपने इसको notified goods डेक्लेर कर दिया तो अलड़ी मेरे पास तीन marker है तो अनुन बोला ओके अब मुझे वो बोलेंगे इन तीनों marker को कहां रखते हूँ उस जगे का address और detail दो और जब भी ये marker इंडिया में किसको sale करो तो वो आप हमारे को पहले intimate करोगे ये intimate नहीं भी करते हो तो invoice issue करके sale करोगे और इस invoice की पूरी detail आप अपने रेकॉर्ड आप अपने पास में रखोगे किसको बेचा कितनी quantity बेची और कितने में बेची मिनकाओ के साथ ये क्यों रखा जाता है क्योंकि कल को ये भाई साब है Mr. Y Mr. Y ये आते है मेरे पास में ये आकर कि मुझे बोलते marker खरीदा मैंने इनको marker बेच दिया और मैंने अगर कोई record नहीं रखा तो मैं एक marker smuggling से मंगवा लूँगा और department बोलूँगा जा ये तो पहले भी तीन थे अभी भी तीन ही है जबकि एक already sale कर चुका हूँ या फिर उनके वहाँ पे red पढ़ेगी Mr. Y के वहाँ पर बोले ये marker कहा से आया वो बोलेंगे कि उसको भी government ने बुला तू जिससे माल खरीदेगा उसका record तू रखेगा पूरा और invoice लेगा और महेश गोर तुम जिसको ये माल बेचो कि उनका पूरा record तुम रखोगे उनको invoice issue करूगे इवन मैं अगर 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 अपने factory से किसी और जगे में marker को shift कर रहा हूँ उसके लिए भी मुझे invoice issue करना पड़ेगा कि मेरे इस go down से माल उस go down में shift हो रहा है समझ में आया ओके हाँ अगर मैं marker अपने personal use के लिए मंगवा रहा हूँ sale करना है मेरा purpose नहीं है तो जब sale ही नहीं करूँगा तो Indian industry destroy तो होगी नहीं तो अला हूँ है बट ये burden मेरे पर आएगा अगर कोई marker मैंने import किये तो ये मेरे पर burden है कि मैं proof करूँ कि वो मैं अपने personal use के लिए मंगवा रहा हूँ और उसको इंडिया में कहीं पर भी sale नहीं करूँगा अगर proof कर दिया तो अला हूँ है आप उसको import कर सकते है बट ये burden कि इस पर इंपोर्टर पर मतलब मुझ पर होगा department पर नहीं इप्रूफ करने का burden मुझ पर होगा कि मैं साबित करूँ कि उसको कि किस purpose के लिए use करूँगा खुद के personal use के लिए use करूँगा समझ मैं इसको बोलते हैं क्या notified goods तो notified goods और specified goods के provision करीब करीब में तो जूलते ही है now friends next example transit and transshipment next you कैसके definition transit और transshipment की समझने होते हैं कि example लेना पड़ेगा एक ship Mumbai port पे आ रहा है मैं Mumbai में हूँ Mumbai port का custom officer हूँ Mumbai port पे एक ship आ रहा है उस ship में एक तो ये है next ship make ये goods है दो goods उसके अलावा ship make और goods है ये वाला goods तीन उसके अलावा ship में ये वाला goods है चार ये वाला goods है आच ये पाँच good ship के अंदर रखे है मैं ये मानते हम अब हुआ क्या इन पाँच में से ship जो है Mumbai के बाद सीधा निकलेगा कहां पर श्रिलंगा के लिए ship आया उस्ट्रिया से उसमें ये वाला माल है जो श्रिलंगा जाएगा ये गुट श्रिलंगा जाएगा बराबर है ये वाला जो गुट से इसको ऑस्ट्रिया बेजना तो ये तो ship में रहेगा श्रिलंगा जाने वाला है इसको ऑस्ट्रिया बेजना है बट ship ऑस्ट्रिया नहीं जाता है तो गुट मुंबाई पोर्ट पे उतारा जाएगा मुagई से दूसरा शिप है जो ऑस्टलिया जाएगा कौन सा यह देखो पीछे शिप दिख रहा है न यह ऑस्टलिया जाने वाला शिप है और इस साइड में जो शिप है यह इस साइड में शििप वो UK से आया है इंडिया UK से आया है इंडिया और यह वारे शिप ऑस्टलिया जाएगा और इस गुड्स को ऑस्टलिया भेजना है शिप UK से आया है और यह सारा माल UK से आयवे शिप में रखावा है और UK से जो शिप आया है वो मुंबई के बाद श्रिलंका जाएगा तो इधर देखना ये गुट्स तो शिप के अंदर ही रहेगा क्योंकि ये श्रिलंका जाएगा इसको उतारा नहीं जाएगा ख़ली चेक कर लिया जाएगा आई जी एम इंपोर्ट जनरल मैनिफिस्ट उसमें ये mention है या नहीं यादहरा मुवी के अंदर हर्ष कचालिया सर्ण ने राज को बुला कि भाई IGM से मैंने चेक कर लिया IGM लेकर के हर्ष कचालिया गहे थे मिस्टर हर्ष कचालिया ने IGM से पुरा चेक किया था उसके बाद में राज ने उस goods को अनलोड गरवाया था. तो इधर देखो, यह शिप के अंदर है या या नहीं? आईजी में देख लिया जाएगा, इसको इंडिया में अनलोड नहीं करेंगे. ये port पर अनलोड नहीं होगा, शिप में रहेगा इसको बोलते हैं transit goods, क्या बोलते हैं transit goods ये goods मुंबई port पर उतरेगा और इसको औस्टलिया जाने वाले शिप में रखा जाएगा तो इसको बोलते हैं transshipment goods transshipment goods वो होता है, जो port पर अनलोड होगा बट within इंडिया या outside इंडिया कहीं और भेजा जाएगा दूसरा example ये भी ले ले थे हैं इसको चन्नाई बेजना है, कहां बेजना चन्नाई तो दोनों goods अगर मैंने मुंबई port पर उता रहे हैं ये चन्नाई जाएगा मतलब within इंडिया कहीं और और ये outside इंडिया जाएगा बट उतारे कहां जाएगे मुंबई port पर इनको बोलते हैं ट्रांशिप्मेंड goods, क्या बोलते हैं ट्रांशिप्मेंड goods, जो unload तो होंगे port पर बट इस port पर unload होने के बाद within इंडिया या outside इंडिया कहीं और बेज़े जाएगे बराबर है और ये जो बोलते हैं इसको चन्नाई बेजना है बट शिप्ट जो है मुंबई से सिदा शिड़न का चला जाएगा चन्नाई नहीं नहीं जाएगा तो इसको मुंबई port पर unload किया जाएगा ये ऑस्टलिया बेजना है इसको भी मुंबई port पर unload किया जाएगा ये दोनों ट्रांशिप्मेंट गुड्स कहलाते हैं ट्रांशिप्मेंट गुड्स वो होते हैं जो port पर unload होते हैं बट वहाँ से within इंडिया या outside इंडिया कहीं और बेज़े जाते हैं वो ट्रांशिप्मेंट है इनके प्राविजन हम ट्रांशिप्मेंट चेप्टर में ज्यादा डिटेल में पढ़ेंगे इस गुड्स को मुंबई port पर unload किया गया है और इस पर duty pay की गई है ये imported goods कहलाएगा क्या कहलाएगा imported goods इस पर duty pay करेंगे और duty pay करने के बाद ये domestic goods में convert हो जाएगा तो इस एक ही example में हमने transit and transshipment और imported goods ले लिया अब आता है coastal goods क्या होता है coastal goods होता है वो goods जो इंडिया में manufacture हुआ या domestic goods है इंडिया मगर manufacture नहीं हुआ तो domestic goods है तो domestic goods क्या होता है अब भाई कोई भी goods foreign से आपने मंगवाया import किया Mumbai port पे उस पे आपने duty pay कर दी duty pay करने के बाद तो domestic goods कहलाएगा तो कोई भी domestic goods चाहे वो इंडिया में बना हो ये foreign से import करके duty pay कर दी हो उसी goods को अगर within India कहीं बेजा जा रहा है through sea route समुद्र ये समुद्र दिख रहा है sea route through sea route अगर within India कहीं बेज रहे हो land route की बात नि कर रहा है भाई air की बात नि कर रहा हो through sea route through sea route जब within India जाएगा जिससे Mumbai से चन्न नहीं बेजा through sea route within India ये समुद्र दिख रहा है इसके रास्ते से उसको coastal goods बोलते है तो कोई भी domestic goods through sea route अगर within India कहीं जाता तो उसको क्या बोलते है आपके coastal goods क्या बोला जाएगा coastal goods तो ये देखो transit goods section 52-54 ये हम पढ़ेंगे transit and transshipment chapter में निचे transshipment goods है वो भी हम उसे chapter में पढ़ेंगे एक है coastal goods ये हम पढ़ेंगे baggage वाले chapter के साथ में बरावे detail में यहाँ पे definitions दी गई है वो definitions एक फ़र देख लो उसके बाद में एक M अमबालाल करके company का case से नीचे आपके selected case laws आपको बता दूँ मैं आपको जो मेरी book refer कर रहे है जिसने भी case laws green color के background में है green color के background देखो आप बुक में बताता हूँ मैं आपको sorry not green gray color के background में यह देखो यह gray color का background है तो जितने भी case laws gray color के background में है वो सब exam point of issue important है वही पढ़ करके जाने है यह सब आपका selected case laws जो हते है ICI के वो और CS Institute के जो selected case laws है उनमें से हैं तो yes most important है यही पढ़ करके जाने है आपको exam में जोना case को discuss करते है M. Ambala Land Company का case है M. Ambala Land Company के इस case में क्या हुआता देखना rough diamond import करता तो importer बट उसके पास license नहीं था अब जब rough diamond आप import करता हो आपके पास license नहीं है तो दोस्तों आपको पता होना चाहे कि बिना license के import करोगे तो वो illegal goods माना जाएगा इंशोर यह बोल सकते है prohibited goods है department न उसको पकड़ लिया custom officer ने पकड़ने के बाद बोला कि इस पर penalty impose होगी और इसको duty भी पे करने पड़ेगी but M. Ambala Land Company ने बोला कि duty पे हम नहीं करेंगी क्योंकि rough diamond exempt होता है इंडिया में जब import होता है तब उन्होंने बोला कि वो exemption imported goods पे मिलती है तो बोले यह भी तो import ही वा बोले नहीं यह imported goods के definition में नहीं आता है यह illegal goods के definition मा रहा है क्योंकि बिना license के आपने import किया है और illegal goods को imported goods नहीं मना जाता है और जो rough diamond पे exemption मिलती हो तब ही मिलती है जब goods imported goods होता हो तो यहाँ पर वो imported goods के definition में नहीं है illegal goods के definition में है क्योंकि दोनों के definition अलग-अलग दी गई है act के अंदर तो बोला गया इस वज़े से जो rough diamond import किया गया वो imported goods ना उपर कि illegal goods है और उस पे आपको duty पे करनी पड़ेगी साथ में penalty भी और duty impulse हुई समझा now अब next definition आती है section 3 की page number 7 पे customs officer अब customs officer क्या होता है इदर देखना principal chief commissioner chief commissioner principal commissioner then commissioner additional commissioner joint commissioner assistant commissioner बराबर और उनके अलावा other officers sir यह other officers क्या होते है other officers में काफिसार officers को cover किया गया है यहां पर जिनको commissioner या assistant commissioner यह सब लोग appoint कर सकते है sir actually यह other officers होते कौन है और इनको appoint क्या जाता है एक छोटा सा example लेते है मैं custom officer हूँ कुछ goods import हुआ है वो chemical है क्या है chemical है import होने के बाद में मैंने उनको बोला कि वैसा यह कौन सा chemical है importer से पूछा उस्ते बोला sir यह medicine बनाने के काम में आने वाला chemical है और जो chemical उन्होंने बताया उस पर duty charge होती 10% से लेकिन real पर chemical कोई और है कुछ दूसरा chemical है जिस पर duty charge होती थर्टी परसंट के रेट से बाराबर बट उन्होंने क्या बोला यह chemical A है जब कि वो chemical B था और chemical B पर duty charge होती है 30% के रेट से बट उन्होंने A बोला अब मैं custom officer हूँ मैं थोड़ी पता सकता हूँ कि वो chemical कौन सा है मेरे लिए तो सपेथ पाउडर और चूना एक जैसा ही लगेगा मुझे customs के provision की knowledge है तब यहाँ पर हम क्या करते है कुछ examiner appoint करते है जो इस chemical की research करेंगे देख करके बताएंगे कि जो एक्सपर्ट है उस प्रेड के उनको भी उस पर्टिकुलर टाइम प्रेड में क्या बोला जाता है customs officer वैलवेशन के लिए अलग officers होते है technical department के अलग officers होते है chemical department के अलग officers होते है वो सब other officers में cover होते है इसके बाद आता है section 2, subsection 21 foreign going vessels क्या होता है foreign going vessels in aircraft actually यह सिर्फ एक reading के लिए बट फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ कोई भी vessels जो outside India जा रहा है foreign going vessels in short जैसे इंडिया से कोई ship UK जा रहा है US जा रहा है उस्टिलिया जा रहा है वो सब क्या foreign going vessels या उनका कोई ship इंडिया में आया और अब इंडिया से बाहर जा रहा तो वो भी foreign going vessels या उनकी नेवी जो foreign country कोई है उनकी नेवी यहां पर किसी program में participate करने आई किसी function में participate करने आई बराबर फिर यहां से वापस जा रहे है तो जब वापस जा रहे हैं तो वो भी सब foreign going vessels सही कहलाएंगे या इंडियन जो है इंडियन officers या इंडियन officers ने इंडियन public जो fishing वगरा का काम करते हैं जो मच्वार वगरा मचलियां पकड़ने जाते हैं या oil rigs बराबर है oil rigs मतलब जो petroleum gas वगरा जो समूदर के बीच में से निकलते है ONGC का प्लांट देखा होगा reliance का प्लांट देखा होगा इधा को पीछा फोटो reliance का ONGC का प्लांट यह जो है यह काम जो भी करता है तो उनके लिए भी ship बार बार यहां पर जाता रहता है वो सब भी foreign going vessels की definition में आएंगे sir कहां लिखाए यह देखो foreign going vessels की definition आप पढ़ोगे तो उसमें third paragraph पे includes करके includes में क्या लिखा है any naval vessels of foreign government taking part in any naval exercise यहां पे कोई program या naval exercise के लिए ही और वो जा रहे हैं वो भी foreign going vessels कहलाएगा second any vessels engaged in fishing और any other operations बराबर है outside the text, Indian text territorial of water बराबर है तो territorial water of India TWI और any vessels और aircraft proceeding to a place outside India मतलब जो foreign में जा रहा है for any purpose को असब foreign going vessels कहलाता है next आता है आपके appointment of customs officer section 4 अब customs officer को कौन ओपन करेगा माई बाप अपने अपने माई बाप माई बाप हमारे customs और exercise में C-B-E-C Central Board of exercise and customs C-B-E-C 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 ही appointment करता है यह जो आप exam वगरा देते हैं IES officer वगरा बनते हैं commissioner वगरा उनको किसको क्या post पर कैसे कहां पर बेजना करना यह सब decision यहाँ पर customs और exercise में C-B-E-C लेता है तो C-B-E-C ही customs officer को appointment करता है और C-B-E-C के पास power भी है कि वो चाहे तो commissioner को भी power दे सकता है कि उसके नीचे की रेंग के officer को commissioner खुद appointment कर ले है बरावर है यह power भी C-B-E-C के पास में है अब देखो C-B-E-C यह भी decide करता है कि कौन से jurisdiction में कौन से jurisdiction में या कौन सा jurisdiction कहां पर बनाया जाएगा जैसे example के लिए Mumbai port का area इतना area होगा बरावर है उसके अलावा थाने jurisdiction इतना area में cover होगा या इतना area थाने jurisdiction में आएगा इतना area Mumbai jurisdiction में आएगा यह सब भी C-B-E-C decide करता है बरावर है तो appoint कौन करता है C-B-E-C तो इधर देखो all the officers are appointed by the C-B-E-C C-B-E-C में authorized chief commissioner और commissioner or assistant commissioner to appoint officers of customs below the rank of assistant commissioner तो यह जो appraiser होते हैं examiner होते हैं बरावर chemical examiner वगरा इसलिए उनको assistant commissioner commissioner या chief commissioner appoint कर सकते हैं section 5 power क्या होती customs officer की अब यहाँ पर भी वड़ी प्यारी definition दी है जो भी act में दी गई है यह सारी power है उनके पास में और उसके अलावा अपने subordinates की power भी use कर सकते है और जनरली यह होता ही है section 6 है वो important है section 6 क्या बोलता है अगर कभी भी जरुत पड़े तो central government यह state government के officer को भी government यह CBC customs officer appoint कर सकती है उनको वो power दे सकती है customs officer की तो उनको भी customs officer माना जाएगा जैसे example के लिए मैं central government officer हूँ custom officer नहीं हूँ मैं कोई और job करता हूँ कोई और officer हूँ और मुझे बोला जाता है कि आपको 10 दिन के लिए customs officer की power दी जाती है तो मैं भी customs officer माना जाऊँगा उस time period में यह कब होता है जब emergency हो जाए या customs officer strike पर चला जाए तो कोई तो चीए ना तो उनका काम संभाद सके तो emergency में state government, central government के officers को customs officers की power देकर बेज़ दिया जाता हूँ तो वो सब भी क्या केलाएंगे customs officer केलाएंगे तो इधर तेको the central government में authorize any officer of central government or state government or local authority to discharge any of the functions of customs officer for every purpose it means the central government में delegate function of customs officer to any central government or state government officer and such person shall also be customs officer for all the purpose is of the act समझ माया cut out pukka short hundred percent तो ये जो definitions अभी तक आपने पढ़िये ये exam point of उसे important है exam point of उसे important है सारी definitions ये two marks के लिए one marks के लिए exam में आ सकती है अब next आता है आपके section 7 definition में LIC को आपएंट को और गर था LIC क्या है ये हम बाद में देखेंगे पहले एक पर में port जो आपने वीडियो में देखा था उस को लेकर के port के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा ये देखते हैं समझ दीजी कि पूरा मेरा पीछे का पूरा पार्ट है वो port है पूरा पार्ट किया है पूर्ट अब इसको जगा समझते हैं यहां पर जान से समझना यह जो एरिया है वो कहला था boarding station जब passenger ship से या aircraft से उतरते हैं यहाँ पर boarding station में आते हैं यहाँ पर दो channel gate बने होते हैं red channel gate और green channel gate अगर foreign country से आप कोई goods लेकर के आए जिन पर duty charge होने चाहिए तो आप red channel gate से duty पे करके निकलेंगे otherwise green channel gate से निकलेंगे कभी भी दिमाग में यह थोट आता है कि नहीं हम समान तो foreign country से माल लेकर क्या है बट जूल्री वगरा लेकर क्या है बट हम red channel gate की वज़ए green channel gate से निकल जाता है किसी को क्या पता लगेगा पकड़ जाओगे scanning होगा उस ताइम पर फज जाओगे बाकी का detail बेगे चेप्टर में पढ़ेंगे हम यहाँ पर तो यह boarding station होता है boarding station कहां पर बनेगा custom area कहां पर बनेगा port में यह commissioner decide करता है बट यह पूरा port जो मैंने पीछे देख रहो यह पूरा port कहां पर बनेगा यह CBC decide करता है कौन decide करता है CBC central board of exercise and customs बाराबर है अब custom area मालूम चला boarding station मालूम चला यह दोनों कहां पर होते हैं पूर्ट में होते है अब port airport इनको कौन decide यह कहां पर बनेगे कौन decide करता है CBC decide करता है इनके अलावा inland container depo होता है और air freight station होता है वो क्या होताह अब उसको समझना मान लेते हैं example के लिए कानपूर का example लेते हैं यह mister जो है दोस्त मेरे यह कानपूर से goods export करना चाहते है Sir आप कानपूर से goods export करना चाहते है आप यह बताएंगे में restaurants पूछना चाहते हैं आप buy air export करना चाहते हैं by sea root okay, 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 sea root ठीक है, यह sea root के through export करना चाहते हैं, अब यहाँ पर problem पता है, यह sea root के through export करेंगे और port Mumbai में, जहां से घुट से export होगा तो यह Canport से वेचारे चला करके Mumbai जाएंगे वहाँ पे सारी legal formalities पूरी करेंगे गलत हो जाएगा यार? इनके सब इनलेंड कंटेनर डेपो बना रहे हैं बहुत सापकी यहां पर क्या बना रहे हैं इनलेंड कंटेनर डेपो कानपूर में जो इनलेंड कंटेनर डेपो या उसके नीरस लोकेशन पर जहां पर भी इनलेंड कंटेनर डेपो है वहां पर आप जाकर के अपना गुड्स देदो जो अगर इनको by air बेजना होता तो air freight station जो होगा आपके nearest location में वहाँ पर जाना, वहीं पर goods send over करना, वहीं पर सारे legal formalities पूरी करना और वहीं से export कर देना सेम वैसे ही जब goods import उतार मुंबई पर उतरेगा रिनका माल मुंबई पर उतरा वहाँ से उस goods को मुंबई पर उतरने के बाद कानपूर बेज दिया जाएगा, जिसको बोलते हैं क्या बोलते हैं, बेज दिया जाएगा, फिर यह यहां पर, duty पे करके उसको ले जाएगे, बराबर है तो inland continent airport airport station, port के अलावा, दूसरी जगे होती है, जहां पर customs की formalities पूरी होती है क्योंकि हर जगे airport port नहीं होते है, next एक हो रहता है, land customer station जब land route के तुरू goods export, import हो रहा है, तो duty वगरा जहां पर भी charge होती है, वो land customer station होते हैं बराबर है, जैसे एक चोटा से example लेते हैं, बागा बरडर गा, जो पंजाब में है, पाकिस्तान चेगर कोई माल इंडिया में आ रहा है बेजा जाता है, तो जो port होता है, उसको बोलते है, coastal port, जहां पर coastal ship खड़े होते हैं, जो इंडिया, इंडिया में गुमते हैं, एक होता है कस्टम स्पोर्ट, जो मेजर पोर्ट भी कहलाते है, जहांसे ship आउटसट इंडिया जाते हैं, आउटसट इंडिया से इंडिया में आते हैं, देखो न, आप, airport तो आपने देखा ही होगा, airport पे एक international airport होता है, एक domestic airport होता है, बराबर है, same way सही, एक international custom एक domestic custom sport in short domestic custom sport को ही coastal port बोला जाता है और international custom sport जब वो custom sport कहलाता है होके समझ मैं आया कोई डाउट तो section 7 जो है वो बोलता कि इनको appoint कौन करता किसको custom sport को देखो LIC की लिखा है वहाँ पे L का मतब land custom station high का मतब inland container airport air freight station C का Coastal Port दूसरा C का Customs Port इनको कौन Appoint करेगा CBC बराबर है लेकिन Section 8 बोलता है, यह Section 7 है, Section 8 नीचे वाले Box में मिलेगा आपको Custom Area, Custom Area Port में बना होता है जहां पे Goods को Load, Unload किया जाता है वो कौन वो कौन Appoint करता है, कौन डिकलर करता है कि काम पे Custom Area बनेगा Commissioner, और Boarding Station, जो Section 10 है आपके, उसी Box के अंदर नीचे देखो Last के अंदर Boarding Station लिखावा है Section 10, उसको कौन Appoint करता है Boarding Station को, बराबर है वो भी Commissioner, Port के अंदर जो भी जगे Appoint करने हो, Commissioner Appoint करता है Commissioner कोई साथ, Customs का Commissioner Commissioner of Customs बराबर है, Next आपके आता Charging Section, Section No.12 बराबर है तो Section No.12 जो है वो आपको खुद को पढ़ना है, वो वही है कि Taxable Event बगरा का बहता है, सिफ Knowledge के लिए, अब इदर देखो Section No.9 है Warehousing, Sir यह कहाँ पर है Page No.8 पर, यह देखो Warehousing Station मिला Warehousing Station यह जो Warehousing Station है, Section No.12 यह क्या होते हैं, यह आपने वीडियो में देखा होगा यह वो एरिया होते हैं, यह कौन से एरिया होते हैं, यह वो एरिया होते हैं, जहाँ पर बिना ड्यूटी पे के गुड्स को रख सकता है Mr. Amit Rajpurit का गुड्स जो है, वो Warehousing में गया था, Warehousing में रखा गया था तो बिना ड्यूटी पे के आप वहाँ पे गुड्स को रख सकते हैं, वो जो Warehousing बने होते हैं उस एरिया को जहाँ पर Warehousing बनाए जाते हैं, या Warehousing बनाए जाएंगे, construct के जाएंगे, establish के जाएंगे वो एरिया Warehousing Station कहलाता है, वो एरिया कहलाता है, Warehousing Station तो वेरावंजिं इस्टेशन वो एरिया होता है जहां पर वेरावस बने होते हैं और उन वेरावस में बीना डूटी पेक ये गूड्स को आप रख सकते हो इस पर आपका फर्स चेप्टर कंप्लेट होता है अब आपने चैप्टर वन कंप्लीट किया इसके बाद जो हमने वीडियो में देखा कि गुट से इंपोर्ट करके लेखा तो वो इंपोर्ट प्रोसेजर जो है उसको हम यहां पर एक डाग्राम से समझ रहे हैं पूरा का पूरा क्योंकि यह आपके चैप्टर नमबर त्री में बहुत यूज होने वाला है चक्टर नमबर त्री जो हम पढ़ेंगे उसमें काम आएगा और आगे एक चैप्टर वेराउजिंग उसमें भी काम आएगा यह तो इदर देख ओ इंपोर्ट प्रोसेजर का डाग्राम है तो इदर देखना सबसे पहले सबसे पहले इदर सब्सक्राम है और पोर्ट तक आगया पोर्ट पर आनेक बाद तीन केस आते हैं 1,2,3 फर्स्ट पैसंजर्स और बैगेज यह सीधा उतर करके कहां तर ले जाएंगे बोर्ड इस्टेशन मतलब यह जो पूरा एरिया ना यह है पोर्ट यह क्या पूरा ब्लूप वाला एरिया पोर्ट है उसमें जो बोर्ड इस्टेशन है वाँ पर प्रसंजर और बैगेज चले जाएंगे आईजी बगरा में चेक नहीं किये जाते हैं बीना आईजी अम चेक हैं इंपोर्ट जनरल मनिफेस्ट उसके बीना वाँ पर पहूंच जाएंगे दूसरा परिशिवल नेचर क पर पोस्ट वो सिधा कस्टम एरिया के तरह रवाना हो जाएगी बीना आईजी अम चेक किये बड़ अदर गुट्स जो भी है वह पहले वेरिफाई होंगे वेरिफाई विद आईजी अम इंपोर्ट जनरल मेनिफेस्ट के हैर्ट से वेरिफाई किये जाएंगे एंड ग्रा गुट्स को अनलोड किया जाएं बराबर है वह परमिशन के बाद में ही गुट्स अनलोड होता है फिर आपनो क्लिपिंग देखे हो गया मिताब वगरा गुट्स को अनलोड करके लेकर क्या आते हैं बराबर है तो एंट्री इन्वर्ड ग्रांटेड ओके नेक्स्ट अनलोड किया जाएगा पहले फिर कंप्यूटेशन ओव द्यूटी कंप्यूट की जाएगी ड्यूटी के लिए रेट वगरा कौन सी होती है यह भी हम थोड़ी देर में सीखेंगे बट मैक्जीमम पीडी मतलब पीरियड मैक्जीमम पीरियड कस्टम अरिया में माल को रखने के जाओं डॉमेस्टिक तेरी फेरिया मतलब इंगिन मार्केट अपने फैक्टरी में माल को लेकर के आजाओं तो यह प्रोसेसर फोलो होगा बराबरे दूसरा गुट्स को वेराउस में ले जाओं वेराउसिं इस्टेशन तो मिस्टर भावेश वागिला जो थे उन्होंने यह वाला मेतल फोलो के है डॉमेस्टिक तेरी फेरिया में लाने का बड़ अमित राच्परूइक जो थे वो पहले गुट्स को कहां लेकर के गए थे वेराउस में यह वेराउसिंग इस्टेशन है वेराउसिंग इस्टेशन वो जगे जहां पर वेराउस बने होते हैं तो हाल फिलाल में एक्जिमम वन येर तक और ईयो यू एस्टीपी यह अगर कोई भी गुट्स इंपोर्ट करके वेराउस में रखते हैं तो उनके लिए कोई टाइम डेमिट नहीं हो कितने भी टाइम तक रख सकते हैं जब तक वो गुट्स क्लियर नहीं हो यह कंजियूम नही अनधर जब कर नहीं करेंगे शियूमं वाल को अपने से अमितर राजप्रुइत वापस माल को डॉमस्टिक तरिफ अरिया मे अपने फैक्ट्री में ले आते हैं तो वो प्रोविजनलिखे मैं है तो सब से पहला प्रोविजनल पढ़ते हैं Mr. Bhavai shwaghila को कस्ट्टम एरिया स दो दिन के अंदर फिर दूटी पे कर देंगे, बिल उफ एंट्री फाइल करते ही, अगर दो दिन में दूटी पे नहीं की, तो एंट्रेस्ट चार्ज होगा, otherwise इंट्रेस्ट विल बी चार्ज, अभी ये इंट्रेस्ट के रेट 15% पर एनम है, okay, थर्ड पॉइंट है, पीओ, पीओ, मतलब प्रोपर ओफिसर, विल मेक एन ओडर फॉर रिमोल अप गुड्स फॉम सीए, सीए मतलब कस्टम एरिया, कस्टम एरिया से इंट्रेस्ट को रिमोल करने का ओडर बना देगा, फिर बाबाई श्वागला यहां पे गुड्स को लेकर क आजाएंगे, यह अमित राजप्रोइत का प्रसिजर, मिस्टर अमित राजप्रोइत जो है, उन्होंने क्या क्या वेराउस में लेगे, फाइल बिल ओफ एंट्री फॉर वेराउस, जो यलो कलर का होता है, बॉन्ट साइन करेंगे ड्यूटी थ्री टाइम्स, यह वीडियो म अमेंडमेंट आगिया, डबल ड्यूटी के जगे, ड्यूटी का आमान थ्राइस कर दिया गया, थ्री टाइम्स, ओके, तो ड्यूटी थ्री टाइम्स, पैनल्टी, इंट्रेस्ट, पैनल्टी जो पहले था कि पैनल्टी, इफ एनी, इफ एनी था पैनल्टी, अब इफ एनी करते हो वेरावस में माल नहीं लेगे डारेक्ट अपनी फेक्टरी में लेगे बिना ड्यूटी पे किये डिपार्टमन को बेवकूप बनाने की कोशिश की तब ये बॉंड के सारे से हो रिकावरी करेंगे तो ड्यूटी का अमांट त्री टाइमस बाराबर तो बेट रहे हैं इमांदारी से काम करो फ्रॉड नहीं करना चाहिए नो ड्यूटी वेरावस में ले जाते हो कोई ड्यूटी चार्ड़ नहीं होगी बढ़ पे करना चाहो तो अलग बात है बड़ कंपल्सरी नहीं है पीओ मतलब प्रॉपर ऑफिसर विल मेक एन ओर्डर पूर रिमूल अग ले जाने का ओर्डर बना देगा क्योंकि जब तक यह ओर्डर नहीं बनेगा तब तक कस्टोडियन जो विश्वास भाई है वो माल नहीं देंगे जब तक उनको ओर्डर ले जाकर के नहीं दो गया अब वेरावस से गुट्स को अगर आपको डॉमस्टिक टेरिफ एरिया य कंदमशन यह ग्रीन कलर का होता है बराबर है इसको एक्स बॉंड इसलिए करते हैं यह फाइल करने के बाद आप डूटी पे करोगे जो बॉंड आपने यह साइन किया था वो कैंसल हो जाता है second payment of duty within two days otherwise interest will be charged proper officer will make an order for remove of goods from warehouse to DTA मतलब अगर मैंने यह order नहीं बनाया तो यहाँ पे warehouse की पर जो मैडम थी मंगता वीडियो के अंदर वो goods issue ही नहीं करेगी यहां से निकलेगा इनी तो इसलिए proper officer order बना कर देगा उसके बाद ही goods यहां से remove हो पाएगा warehouse से domestic tariff area के लिए fourth point है cancellation of bond जो bond इन्होंने sign किया जब इन्होंने duty वगरा pay कर दी तो bond cancel कर देंगे यह जो duty pay करते हो three times नहीं होती है वो fraud करते हैं तो ही होगी otherwise normal duty जो भी applicable होती है उस rate से duty pay करके goods को remove करो अब यह आप copy करो उसके बाद हम पढ़ेंगे indian currency में convert किस rate से क्या जाता है और duty के लिए कौन से rate applicable होती है इसको बराबर है तो इस पूरे को एक वार आप copy कर लो यह ओके करते हैं कichtig होती है ओर आप Fant Темihouch उसरी में लो बझा क्वजबू किस वासरा क्सी में ह corona झाल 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 मतलब वेरा उसे आप माल लेकर गजा रहे हो अपने डॉमेस्टरिफ एडिया में और फर्स्ट नवंबर को आपने ड्यूटी पे की हैं ओके अब इदर देखना 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53 and 54. एक एक एक्जाम्पल लिया है मैने. मतलब शिप जब एंटर वा इंटिन टेरिटोर्यल वाटर में तो RBI की रेट चवरिती पर डॉलर 45 रुपीस. और सिगी सिगी रेट ती सेंटल बोर अब एक्सरेंट करस्टम की 46. जब एंटर नोड गांटिन मिला तो यह 47 थी, यह 48 थी. फिर जब वहराउस के लिए माल ले जा रहे थे, यह 49, यह 50. जब बिल अप एंटर फाइल के हम कंजम्शिन के लिए 51, 52. और जब डूटी पे की तो यह 53, 54. अब आपके पास में 10 रेट्स अवेलेबल है. कौन से रेट्स से आप कर्मट करोगे, इन्हों इसको रुपीज में है. ओके, दूसरा, रेट व ब्यूटी भी मालगतिया अलग अलगे. 12%, 14%, 16%, 18%, 20%. उस गुड्स पे रेट्स भी अलग अलग है. एक्चुली रेट्स में इतना जल्दी फ्लक्ट्विशन आता नहीं है, बढ़ एक कॉंसर्ट क्लियर करने के लिए मैंने इतनी सारी रेट्स यूज किये. जनरली, साल में एक बार, दो बार मुश्किल से चेंज होता है रेट्स में. तो इधर देखूं. अब आपको पहले तो यह पता करना इंटेन में से, कौन सी रेट्स से फोरिन करन्सी, इंडिन करन्सी में करन्सी में करन्सी का है, वो इंडिन करन्सी में करन्सी का है, वो इंडिन करन्सी में करन्सी का है, इसका मतलब यह तो साफ, यह दो कान की नहीं है, अब रेट 1, 2, 3, 4, 5, इनि में से ही कोई होगी, बट कौन सी, and prevailing at the time of filing of bill of entry, first time, bill of entry जब पहली वार फाइल किया, उस दिन जो CBC गिरेट थी, जड़ा देखते, bill of entry यहाँ पे file वार नहीं, यहाँ पे file वार नहीं, अरे हाँ, यहाँ यहाँ पे वाद है को, bill of entry for home consumption, यह नहीं बुला home consumption या warehouse, sorry, bill of entry for warehouse, बट यह नहीं बुला warehouse या home consumption, यह बुला first time जब भी file किया, यहाँ पे file किया, क्या second September, उस दिन CBC गिरेट क्या चुल रही थी, 50, तो यह 50 से यहाँ पे convert होगा, रुपीज 50 per dollar, तो इनोस की value कित्ती हो जाएगी, 50,000, मेंस असे से बले value, 50,000 रुपीज है आपकी, अब इस पर duty चार्ज करनी है, customs duty, basic custom duty, basic custom duty, कितनी होगी, वो देखना है, तो वो किसे निकालेंगे, अब rate 5 है, तो यह क्या बहुत है, rate of duty, duty के लिए कौन सार लोगे आप rate, rate prevailing on the date of filing of bill of entry for home consumption, अब यहाँ आपने wordings use की, home consumption, जब भी आपने home consumption के लिए goods को remove किया, इसका मतलब वो X bond bill of entry भी हो सकता है, यह normal bill of entry, जो बावेश वागिला के case में था, normal bill of entry for home consumption, और entry inward granted, और entry inward granted, whichever is letter, जो भी date बात की होगी, उस दिल की rate applicable होगी, तो इधर देखते हैं, इधर आओ, entry inward granted, कौन सी rate को है, 4th August, और home consumption के लिए आप bill of entry का file कर रहे हो, 31st October, दोनों में से whichever is letter, कौन सी बात की है, 31st October, उस दिन, कौन सी rate थी, 18%, तो यहाँ पर यह जो duty charge होगी, वोगी 18% of 50,000, of 50,000, उतने duty आपको पेकर नहीं है, अब इधर देखो, सर, आप भी क्या मजा करते हो, entry inward granted ही हमेशा पहले होगा, और home consumption हमेशा बाद में होगा, नहीं, जब कभी भी, जब कभी भी, वेराउस से माल जाता, domestic tariff area में, तब bill of entry for home consumption हमेशा बाद में आएगा, export bill of entry for home consumption बोलते हूँ, वो हमेशा लेटर रहेगा, उसमें आप entry inward granted नहीं भी देखोगे तो चलेगा, लेकिन अगर goods custom area से आप निकाल करके कहां ला रहे हो, domestic tariff area में, जो बावेश वागिला लेकर कहा है थे, उस time में कई वार goods को entry inward granted permission नहीं मिलती, IGMC ship चेक नहीं होता, उससे पहले कई वार bill of entry फाइल कर देता, importer, क्योंकि उसको मालूम है, इस ship से मेरा माल आया है, और मुझे फड़ा पड़ माल लेकर कर जाना तो उस case में bill of entry पहले भी फाइल होती है, तो कई वार bill of entry पहले फाइल हो जाती है और entry inward granted बाद में होता है, और कैर आपको इतने attention लेने के ज़रूत नहीं, आपको थे exam इसकी भी date देंगे, इसकी भी date देंगे, जो बाद की date है, उस दिनकी rate आपको ले लेनी है, तो यहाँ पर आपकी ये custom basic, custom duty आजाएगा, जो भी amount आएगा, कितना होगा, 9000, रुपीज 9000, ओके, तो सब सब पहले इसको copy करो, rate of forex, rate of duty, ये copy करने को बाद ये example copy करो, बरामर है, ताकि समझ मैं है, उसके बाद चलेंगे हम next topic पे. झाल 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 झाल